नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। आपके साथ मैं हूं अंशिका पाठक। शनि ग्रह का गोचर और नक्षत्र परिवर्तन आपने बहुत सुना होगा, लेकिन क्या आप शनि के चंद्र ग्रहण के बारे में जानते हैं? जी हां, दरअसल चौबीस और पच्चीस जुलाई को शनि पर चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। करीब अठारह साल के बाद ये ग्रहण लगेगा, जो भारत समेत कई देशों में दिखने वाला है। भगवान सूर्य के सबसे बड़े पुत्र और कर्म फलदाता शनि पर लगने वाले चंद्र ग्रहण से किस राशि पर कैसा प्रभाव पड़ेगा, ये जानने के लिए दुनिया भर के ज्योतिषाचार्य खगोलीय गणना में लगे हुए हैं। आज न्यूज़ अठारह पर बड़े बड़े ज्योतिषाचार्य बताएंगे कि शनि पर लगने वाले चंद्र ग्रहण से आप पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है और साथ ही हम आपको उपाय भी बताएंगे, क्या कुछ शुभ होगा या फिर अशुभ होगा, ये जानेंगे। हमारे साथ जुड़ चुके हैं खास मेहमान, उनका परिचय आपसे करा देती हूँ। ज्योतिषाचार्य हमारे साथ जुड़ी हैं पारुल चौधरी जी और हमारे साथ है ज्योतिषाचार्य डॉक्टर पूजा भाटिया जी। इसी के साथ हमारे साथ मौजूद है ज्योतिषाचार्य डॉक्टर करिश्मा जी। बहुत स्वागत है आप सभी का। सबसे पहले पारुल जी, आपसे ही सवाल कि क्या है ये शनि पर लगने वाला चंद्र ग्रहण, इसका अर्थ क्या है, और क्योंकि अठारह साल बाद ऐसा संयोग।
<clears throat> जी बिल्कुल, चौबीस जुलाई को आसमान में बहुत ही अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा, जिसमें शनि और चंद्रमा दोनों ही जो कि माने जाते हैं एक दूसरे के दुश्मन हैं और विष योग क्रिएट करते हैं, लेकिन आज ये नज़ारा देखने के लिए वैज्ञानिक भी बिल्कुल तत्पर होंगे और हम लोग भी इसको अपनी नग्न आंखों से देख पाएंगे ये नज़ारे को। लेकिन जो इसका अर्थ है, जिसके पीछे साइंटिफिक रीज़न भी है, ये क्यों आज लग रहा है, ऐसा क्या होने वाला है। और शनि जो लोग जिससे डर जाते हैं कि बहुत ही बुरा करके जाएंगे राशियों पे, पर ऐसा आज कुछ भी नहीं होने वाला। बहुत ही लखपति करोड़पति बनाने वाले हैं शनि जो आ रहे हैं। छह राशियों को तो अद्भुत बहुत ही चीज़ें देकर जाने वाले हैं। यह रात्रि के समय देखा जाएगा, ये जो नज़ारा होगा एक पच्चीस से लेके यह नज़ारा जब स्टार्ट होगा, मीन्स जब ग्रहण लगेगा एक पच्चीस से दो पच्चीस के बीच में लगेगा, पंद्रह मिनट के अंदर ये बढ़ता ही चला जाएगा जब चंद्र बिल्कुल ही अपने पीछे शनिदेव को छुपा लेंगे। इसको जब हम दोनों जब एक जो, जो दो ग्रह होते हैं एक गति में चलते हैं, तो अब जब गति अपने रास्ते बदल लेते हैं जब दो ग्रह, तो उसको हम लोग चंद्र ग्रहण का नाम दे देते हैं। तो चंद्र और शनि ग्रहण का जो नाम दिया गया है ये अट्ठारह साल के बाद, वैसे तो अट्ठारह महीनों के बाद भी लगता ही रहता है, लेकिन आज स्पेशल इसलिए क्योंकि सावन में लग रहा है, तो सावन में हर चीज़ स्पेशल होती है। और अभी इस टाइम पे अस्सी फीसदी चंद्र जो है छुपा लेगा बिल्कुल ही आ, उसको शनिदेव को हमारे। और उस टाइम पे जो शनिदेव होंगे वो कुंभ राशि में विराजमान होंगे, वक्री ऑलरेडी ही हैं इस टाइम पे शनिदेव जी। और शनिदेव जो अपनी पांच राशियों को जो मेनली इस बार देकर जाने वाले हैं, क्योंकि वक्री है जिसकी इस टाइम पे साढ़े सती चल रही है, ढैया चल रही है, उनको थोड़ी चीज़ें मिलेंगी भी, उनसे थोड़ी चीज़ें ली भी जाएंगी और कर्मदाता है तो कर्मों के अनुसार ही सब कुछ देके जाने वाले हैं। तो साइंटिफिकली भी मैं बोलूँ तो इसका बहुत बड़ा आज वैज्ञानिक भी इंतज़ार कर रहे हैं, जिसको कि देखने के लिए इंतज़ार है। रात को ये नज़ारा देखने को मिलेगा और आपको शनि के जो होते हैं, जो रिंग्स होते हैं, वो देखने को मिलते हैं। चंद्र ग्रहण जब उसको छुपा लेगा चंद्र, तब उस टाइम पे हम आपको देख पाएंगे। एक बज के पैंतालीस मिनट के बीच में आप उसके छल्ले देख पाएंगे शनि के। लेकिन वो आप
इस पर ही इस पर ही एक जानकारी ये भी दर्शक चाहते हैं कि आखिर इसका एग्जैक्ट समय क्या होगा जो कि भारत समेत कई देशों में नजर आने वाला है। पूजा जी बताइए कि समय क्या होगा।
जी देखिए, शनि का चंद्र ग्रहण जिसे हम लूनर ऑकल्टेशन ऑफ सैटर्न भी कहते हैं, ये आज रात को यानी कि चौबीस जुलाई की रात को एक बजकर तीस मिनट पे शुरू होगा और लगभग पंद्रह मिनट में हम ये कह सकते हैं कि जो चंद्रदेव हैं वो शनिदेव को पूरी तरह से अपने पीछे ढक लेंगे और अस्सी परसेंट इल्यूमिनेशन मून का नज़र आएगा और सैटर्न का हमें सिर्फ रिंग देखने को मिलेगा। तो लगभग पंद्रह मिनट का ये पूरा प्रोसेस होगा और दो बजकर पच्चीस मिनट तक ये रहने वाला है। आ, इसमें अगर हम साधारण भाषा में बोलें कि जिस तरह से पृथ्वी के चक्कर लगाते हैं चंद्रदेव, मून जो है पृथ्वी के आसपास चक्कर लगाते हैं, और जब चक्कर लगाते हुए वो किसी एक्लिप्टिक पाथ में किसी प्लैनेट या ग्रह या फिर किसी कॉन्स्टलेशन के सामने आ जाते हैं तो उसको हम कहते हैं ऑकल्टेशन। तो ये जो है ये लूनर ऑकल्टेशन ऑफ सैटर्न है और रात के समय ये अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा और कहा जाता है कि अठारह वर्ष में ये अद्भुत घटना होती है। तो ये बहुत ही जैसे कहते हैं ना कि खगोलीय घटना है और बहुत ही रोमांचक इवेंट है जो एस्ट्रोलॉजर्स और एस्ट्रोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट माना गया है।
बिल्कुल, और इस ऐतिहासिक पल को देखने के लिए हर कोई इंतजार भी कर रहा होगा कि वो वक्त कब आएगा जब हम ये ग्रहण देख पाएंगे। हालांकि आप कह भी रही हैं कि ये ग्रहण देखा भी जा सकता है, लेकिन कहाँ दिखाई देगा ये हम जानेंगे करिश्मा जी से। करिश्मा जी, कहाँ कहाँ पर हम देख सकते हैं, कहाँ से दिखेगा ये ग्रहण?
देखिए, ये शनि और चंद्र का जो कॉम्बिनेशन बन रहा है इसको हम ग्रहण कह रहे हैं। हालांकि अगर हम नौ ग्रहों की बात करें तो नौ ग्रहों में दो ऐसे ग्रह हैं जो सबसे फास्ट मूविंग प्लैनेट होता है चंद्रमा और सबसे स्लोएस्ट मूविंग प्लैनेट होता है शनि। इन दोनों का ही एक lunar eclipse बन रहा है। अब ये जो lunar eclipse दिखेगा ये इंडिया में तो दिखेगा ही दिखेगा, इसके साथ साथ श्रीलंका, जापान, म्यांमार और जितना भी ये हिंद प्रशांत सागर है यहाँ पे दिखेगा। इसके अलावा इस जो घटना को आप देख सकते हैं ये बहुत ही हम बहुत फ्रीक्वेंटली, क्योंकि अठारह वर्ष बाद हम ऐसी घटना को देख रहे हैं, मगर फ्रीक्वेंटली दोबारा हम इसको अक्टूबर में देख सकते हैं। अगर आज आप किसी भी कारणवश ना देख पाए तो अक्टूबर में भी हमारे पास एक मौका मिलेगा जो सेम यही चीज़ दोबारा से एक बार फिर से दोहरेगी, तो आप अक्टूबर में भी इस चीज़ को देख सकते हैं।
अच्छा पारुल जी, ये कहा जाता है कि कुछ ग्रहणों को देखना नहीं चाहिए, इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, लेकिन क्या ये ग्रहण हम देख सकते हैं?
ये बिल्कुल
और इस पर इससे राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
बिल्कुल मैंने पहले ही बोला कि इसको हम नग्न आंखों से देख सकते हैं। ऐसा कोई भी इसका सूतक पातक नहीं, क्योंकि ग्रहण नहीं है। जैसे कि अभी करिश्मा जी ने ही बोला कि ये ग्रहण नहीं है, ये दोष नहीं है, ये बहुत ही एक रोमांचक सी इवेंट होने वाला है आज रात को, जो कि हमको देखना चाहिए। और जितना हम उसको देख भी रहे हैं और आप स्टडी भी कर सकते हैं, उसकी रिसर्च कर सकते हैं।
हम्म
तो इसका जो राशियों पे असर होने वाला है, मेजरली तो छः राशियों पे असर होगा। जिनकी इस टाइम पे साढ़े सती चल रही है, वक्री तो ऑलरेडी है शनि, और जिनकी साढ़े सती है, जिन पे ढैया चल रही है, उन पे थोड़ा स्पेसिफिकली ज़्यादा असर होने वाला है। जिनको इस टाइम पे परेशानियों का सामना करना पड़ा, जैसे कुंभ राशि थी, मीन राशि है, वृश्चिक राशि है, कर्क राशि है, इनके लिए थोड़ी सी राहत का समय भी मुझे दिखाई दे रहा है कि इनको थोड़ी सी शांति देकर जाएंगे, चीज़ें देकर जाएंगे। जैसे मेष राशि इस टाइम पे मुझे सबसे शुभ दिख रही है कि मेष राशि को बहुत सारी चीज़ें देकर जाने वाले हैं शनिदेव जी। आ, उनके लिए सबसे स्पेसिफिकली अगर मैं बोलूँ तो करियर के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है मेष राशियों के लिए। प्रॉपर्टी का इवेंट इनकी लाइफ में होने वाला है, जो बिक नहीं रही थी बिक जाएगी, ले नहीं पा रहे तो ले पाएंगे, तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन आपके लिए एक चीज़ ध्यान रखने की सावधानी पूर्वक क्या है, अपने घर को संभाल के चलिए, सबके साथ मिलजुल के रहिए। और आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि अपने बड़ों की सलाह लेना। आप बाहर नहीं जाइए, आप अपने घर में अपने अपने पिता की सलाह ज़रूर लेके चलिएगा और अपने पिता की ज़रूर सेवा करनी है आपको। और शनिवार को और इतवार को आपको दान दक्षिणा ज़रूर करनी है। आपके लिए जो सिंपल एक मैं उपाय बता के जाऊंगी, इसके लिए आपको हर इतवार को यानी संडे वाले दिन में तो सूर्य को जल देना है और आपको गुड़ का दान करना ही करना है। किसी भी बच्चे को कर सकते हैं आप या किसी बड़े को कर सकते हैं, लेकिन गुड़ का दान आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है मेष राशि के लिए। अब बात करेंगे हम तुला राशि की।
ठीक है, हाँ, तुला राशि पर आएंगे, लेकिन उसके पहले हम वृषभ राशि की ओर जाएंगे।
ठीक है,
पूजा जी, वृषभ राशि के लिए कितना खास होने वाला है ये ग्रहण और क्या उपाय उन्हें करने चाहिए?
देखिए, वृषभ राशि की यदि हम बात करें तो वृषभ राशि के लिए शनिदेव जो हैं नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड हैं। अब भाग्येश और दशमेश होकर शनिदेव महाराज अपनी ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ में विराजमान है और यहीं पे शनि में चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है दशम भाव में। तो कहीं ना कहीं करियर पे इम्पैक्ट आता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप करियर चेंज का ऑप्शन देख रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर कीजिएगा जो भी आपके पास ऑप्शंस हैं। अगर आप बिजनेस में कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर कीजिएगा। साथ ही यहाँ धार्मिक यात्राओं का भी योग बन रहा है। धार्मिक यात्राओं में भी यदि आप जा रहे हैं तो बहुत प्लान्ड वे में जाइएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें भी मुझे कहीं ना कहीं अड़चन आती हुई नजर आ रही है। शनिदेव के इस महा उपाय की यदि हम बात करें तो आपको क्या करना है, आपको शनि चालीसा का पाठ करना है वृषभ राशि वालों को, और शनिवार के दिन आपको सरसों के तेल का दिया जलाना है पीपल के पेड़ के नीचे, तो शनिदेव की कृपा आप पर बनी रहेगी।
तो ये तो बात हो गई वृषभ राशि की कि वृषभ राशि वालों को क्या करना है, उनके लिए इस बार जो ये ग्रहण लगेगा वो कितना ज्यादा खास होने वाला है। और अब बात करेंगे मिथुन राशि की। करिश्मा जी, मिथुन राशि के लिए कितना प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि शनि का जो ग्रहण बन रहा है ये कहीं ना कहीं एक युति से बन रहा है।
हम्म
तो ये जो युति है ये चंद्रमा और शनि की है। जब भी ये युति बनती है तो विष दोष बना देती है और इंसान के जीवन में अगर कहीं पर भी ऐसा दोष कुंडली में बैठ जाता है, जिस भी भाव में बैठता है, तो उसके जीवन में उस चीज़ से रिलेटेड, जो जिस भी भाव में बैठता है उस चीज़ से रिलेटेड विष फैलने लग जाता है।
हम्म
तो ये अगर हम मिथुन राशि की बात करें तो मिथुन राशि के लिए ये जो दोष बन रहा है ये पंचम भाव में बन रहा है। अब इस समय पे आपको खास तौर से अपने जो लव रिलेशनशिप्स हैं उन पे बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप सिंगल हैं, आपके लव रिलेशनशिप है तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अदरवाइज अगर आप मैरिड हैं, आपकी संतान है, तो संतान को इस समय पे बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। संतान किसी भी तरह के नशे में ना पड़े। अगर संतान छोटी है तो किसी न किसी न किसी तरह की चोट लग सकती है, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिए। अगर आप पैसों से संबंधित कोई काम कर रहे हैं इस समय पे, लेन देन का काम कर रहे हैं, तो मैं कहूँगी अवॉइड करें, नहीं तो आपको उसमें भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। आप पैसा दे देंगे, वापस नहीं मिलेगा, तो इसलिए अभी थोड़ा सा समय रुक जाइए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके लिए एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिएगा, आप शनि स्त्रोत का पाठ ज़रूर करें। सावन का महीना है तो भगवान शिव पे, भोलेनाथ जी पे आप शमी के पत्ते ज़रूर चढ़ा दीजिए, ताकि आपके जीवन में जितनी भी ये बाधाएं हैं वो समाप्त हो जाए।
तो उपाय के साथ साथ राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये हम बता रहे हैं, लेकिन बीच बीच में ये भी जानना बहुत जरूरी है कि जो शनि और चंद्र ग्रहण का जो कनेक्शन है, आखिर इससे और क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं। ऐसे में पारुल जी ये जानना चाहूंगी कि शनि और चंद्रमा का जो संबंध है, क्या ये बुरा प्रभाव डालता है?
जी, बुरा प्रभाव तो मैं नहीं बोलूँगी एकदम से कि डाल देता है। हाँ, जहाँ विष योग बनाता है वहाँ तो बुरे प्रभाव पड़ते ही हैं।
हम्म
जैसे कि जिनकी इस टाइम पे कुंडली में चंद्रमा वीक चल रही है, जिनकी साढ़े सती चल रही है, तो वहाँ वहाँ उनकी दूरदशा टाइप में एक स्थिति बनेगी, ज़रूर बनेगी। लेकिन अपने उपाय करते रहिए, अपने कर्म करते रहिए, तो वहाँ पे चीज़ें इस टाइम पे जो ज़रूरत है ना सबको अपनी हेल्थ का ध्यान रखने की जो खासकर ज़रूरत रहेगी।
हम्म हम्म
सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट होगा हमारा मेंटल हेल्थ का हो सकता है।
जी
जैसे बच्चे हैं छोटे, उनको कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है, एजुकेशन रिलेटेड उनको टेंशन लग सकती है, या फिर उनको कोई बीमारी पेट से जुड़ी लग सकती है, डाइजेशन से जुड़ी लग सकती है।
हाँ।
तो ऐसी छोटी मोटी पाचन तंत्र उनका वीक हो सकता है ना बच्चों का।
हाँ।
तो इस टाइम पे ये आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। स्पेसिफिकली मैं बोलूँगी बच्चों को भी दूध अवॉइड कराइए ये वाले सीज़न में।
हम्म
एक तो सावन का महीना भी है और ऊपर से ऐसे जो विष योग बनता है तो हमको रात्रि के टाइम पे दूध को अवॉइड करना चाहिए।
हम्म
तो बच्चों को अभी ना दे तो ही अच्छा, आप दिन के टाइम दे सकते हैं पर रात्रि अभी आप अवॉइड कराइए।
हम्म
लेकिन ज़्यादा मैं बोलूँ खराबी लेकर आएगा ये ग्रहण तो नहीं, मैं वो नहीं बोलूँगी, अभी अच्छे ही असर पड़ने वाले हैं।
हम्म
स्पेशली अगर प्रॉपर्टी और आर्थिक स्थिति सुधारना चाहते हैं और अगर आप लेना चाहते हैं कोई भी नई जगह, लैंड लेना चाहते हैं, उसके लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा।
हम्म हम्म तो सावधान बहुत रहने की जरूरत है, लेकिन कर्क राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी जान लेते हैं। तो पारुल जी, कर्क राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
कर्क राशि का इस टाइम मैं बोलूँगी करियर में बहुत उथल पुथल से दिख रहे हैं, तो करियर में सुधार लाने की ज़रूरत है। उनको करियर के लिए रेमेडी ज़रूर करनी चाहिए और साथ ही साथ उनको अपने परिवार के साथ मेल जोल बना के रखना चाहिए, जो कि अभी बहुत खटास चल रही है उनके रिश्तों में।
प्रॉब्लम आ रही है, सबसे ज़्यादा उनको प्रॉब्लम आ रही है अपने जीवन साथी से, तो अपने जीवन साथी के साथ उनको बना के रखनी है। लव लाइफ में हो, अगर मैरिड आप, आप शादी नहीं हुई आपकी, तो आपको जीवन साथी के लिए भी अब ज़रूर उपाय करना चाहिए। मैं आपको छोटा सा उपाय दे के जाऊँगी आज। आपको एक कार्य करना है, आपको रोज़ एक गुलाब का फूल लेना है और शिव माँ और पार्वती के आगे, शिव जी और पार्वती के आगे शिवलिंग पे आपको ज़रूर चढ़ा के आना है। ये आपको पूरा सावन करना है। देखिए शनि देव आपको बिल्कुल भी प्रभाव नहीं डालेंगे बुरा, और आपकी लव लाइफ भी अच्छी होगी, करियर भी आगे जाएगा। करियर के लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको जल अभिषेक करना है। उसमें आपको क्या डालना है, आपको काले तिल डालने हैं और जल डालना है और ज़रूर आपको अभिषेक करना चाहिए। आपका करियर भी, जो भी आपकी नौकरी रुकी हुई है, मेनली उन सरकारी नौकरी जिसको इस टाइम पे चाहिए उसको ज़रूर ये उपाय करना चाहिए। और पूरे सावन के महीने करना है, बेनागा करना है और आपको अपनी पूरी भावना के साथ करना है, तभी ही असर करते हैं सारे उपाय।
बिल्कुल, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सिंह राशि की। तो बताइए पूजा जी, सिंह राशि के लिए क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, शनिदेव इस समय कुंभ राशि में विराजमान है, जो उनकी मूल त्रिकोण राशि है। और अगर हम सिंह राशि की बात करते हैं तो सप्तम भाव में ये शनि चंद्र ग्रहण और विषयोग बन रहा है। तो सप्तम भाव की यदि हम बात करें तो कहीं ना कहीं पार्टनरशिप में इश्यूज, अगर आप बिजनेस में हैं तो पार्टनरशिप में बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। आ, किसी भी तरह का पार्टनरशिप कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट साइन करते टाइम थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट के कॉन्टेंट्स अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बिना देखे कुछ भी साइन नहीं करना है। यहाँ पे सप्तम भाव हमारा विवाह का भी होता है, तो कहीं ना कहीं मैरिज में इश्यूज आ सकते हैं, कहीं ना कहीं आपके जीवन साथी के साथ आपकी दिक्कतें बढ़ सकती हैं, आर्ग्यूमेंट्स बढ़ सकते हैं, बिना बात के कॉन्ट्राडिक्शंस हो सकती हैं। और यहाँ पे आपके जो लाइफ पार्टनर है या आपका जो भी पार्टनर है उसके आ, मुझे हेल्थ इश्यूज भी होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो आपको अपने जीवन साथी के, अपने पार्टनर के हेल्थ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपका कहीं कोर्ट केस चल रहा है तो कोर्ट केस में बहुत ज़्यादा आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे शनिदेव इस टाइम वक्री भी हैं। आप बहुत जो लंबे समय से कोर्ट केस पेंडिंग चल रहे थे उनका भी सोल्यूशन बहुत जल्दी मिलता हुआ नजर आएगा, लेकिन आपको रेगुलर फॉलोअप करना पड़ेगा। यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है, अगर आप कोई यात्राएं कर रही हैं, किसी भी तरह का फॉरेन सेटलमेंट या अब्रॉड ट्रैवल करने का सोच रहे हैं, तो उसमें भी अपने डॉक्यूमेंटेशंस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ कहीं ना कहीं अड़चन होती हुई नजर आ रही है। साथ ही अपने मूड स्विंग्स का जो सिंह राशि वाले हैं उनको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। और उपाय की यदि हम बात करें तो आपको क्या करना है, शनिवार वाले दिन काले तिल जो हैं शनिदेव पर अर्पित करने हैं। और साथ ही सिंह राशि वालों को नियमित रूप से यदि वो शनिदेव पर और जिस तरह से सावन का महीना भी चल रहा है, शिवलिंग पर काले तिल अर्पित करेंगे तो उनके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा।
तो ये उपाय सिंह राशि वालों के लिए है और बहुत जरूरी है ये उपाय, इनको जरूर आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कन्या राशि की। तो करिश्मा जी बताइए, कन्या राशि के लिए क्या प्रभाव है?
देखिए, कन्या राशि का अगर हम प्रभाव देखें तो कन्या राशि के ये अष्टम भाव में लग रहा है। अब अष्टम एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि कष्ट देने वाला भाव होता है और ये जो समय रहेगा आप कन्या राशि के जातकों के लिए थोड़ा सा कष्टकारी रह सकता है।
हम्म हम्म
शनि जो होते हैं वैसे भी पाँव की पीड़ा देते हैं, पाँव में चोट लग गई या हड्डी टूट गई, इस तरह की परेशानी देते हैं। तो इस समय पे आप कहीं पर भी यात्रा करना जो है, लंबी यात्रा है वो अवॉइड करें इस समय पर। दूसरी चीज़, घर में भी, क्योंकि कहते हैं ना कि जब कोई कार्य होना होता है तो वो घर में भी बैठे बैठे हो जाता है, तो घर में भी अगर आप चल रहे हैं, सीढ़ियाँ उतर चढ़ रहे हैं, सावधानी से उतरे चढ़ें।
हम्म
इस समय पे अगर आप किसी भी तरह से जुए सट्टे में पैसे लगाते हैं या शेयर मार्केट में पैसे लगाते हैं तो बिल्कुल इस समय पे इन्वेस्ट ना करें, हार जाएंगे, जिसकी वजह से आपको फिर आने वाले समय में परेशानी होगी। इस समय पे अवॉइड कीजिए नशीले पदार्थ का सेवन, इस समय पे ना करें, वैसे भी सावन का महीना है, नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जो घर परिवार में कलह हैं उनसे थोड़ा सा बच के रहिए, वाणी पे नियंत्रण रखिए। अगर किसी भी तरह की कोई विवाद उत्पन्न होता भी है तो उस चीज़ से आपको नज़रअंदाज करना बेहतर रहेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इस समय पे आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जो है, क्योंकि आपके जो राशि स्वामी हैं वो बुध हैं, तो भगवान गणेश जी की उपासना इस समय पे ज़रूर करें। सावन का महीना है तो केवल भगवान शिव की ही नहीं, संपूर्ण परिवार की पूजा आराधना करना बहुत खास होती है।
हम्म
तो गणेश जी को आप दुर्वा ज़रूर अर्पित करें, बेलपत्र अर्पित करें, इलायची अर्पित करें, बेहतर रहेगा।
तो ये बात हो गई है कन्या राशि की। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अब तुला राशि की भी। पारुल जी बताइए, तुला राशि के लिए कितना खास होने वाला है?
तो तुला राशि के लिए मैं बोलना चाहूँगी कि अभी समय थोड़ा सा क्रिटिकल रहने वाला है इनके लिए। स्पेसिफिकली आप वाहन चला रहे हैं तो आप वाहन ना चलाइए, दुर्घटना होने की संभावनाएं बनती हैं आपकी। पंद्रह दिन आपको थोड़ा सा सावधानी बरतने की ज़रूरत रहेगी कि आपको ट्रैवल ना करना पड़े। अगर बहुत मेजर है आपका तो आप मेजरली ही आप कर सकते हैं, मीन्स ट्रैवल अगर आपको करना है तो आप जाइए, अदरवाइज़ आप ना जाए तो ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अवॉइड कीजिए छोटे मोटे ट्रैवलिंग, अभी आपके लिए अच्छे नहीं रहेंगे। अगर जो लोग इस टाइम पे वीज़ा की आ, अपना इंतज़ार कर रहे थे बहुत लंबे समय से, वो लग सकता है। अगर आपका कोई रुका हुआ काम था, कोई लीगल वर्क था, कोई लिटिगेशंस आप पे चल रहे थे या आपसी डोमेस्टिक कलह कलेश चल रहे थे, तो वो आपके सुलझते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है आपसी समझौते में बैठकर ही आपकी बात हो जाए। अगर आप उसको लंबा ना खींचें, अगर आप उसको ना लेकर जाएं एक कोर्ट कचहरी तक, घर बैठ के समाधान निकालने की कोशिश करें तो ज़रूर हो जाएगा। अभी आपको लोगों के वाद विवाद में नहीं पड़ना, किसी की लड़ाई में आपको नहीं जाना है। अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो हो सकता है किसी और का कलह आपके घर में आ जाए, तो आपको भी ये चीज़ें अवॉइड करनी है। आपको झूठी किसी की गवाही नहीं देनी है इस टाइम पे। आपको हनुमान जी का पाठ ज़रूर करना है, आपको संकट मोचन ज़रूर पढ़ना है मंगल और शनिवार को। अगर आप रोज़ नहीं कर सकते तो, वैसे तो आप रोज़ करिए, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। हनुमान जी की चौपाई आप पढ़ सकते हैं। और जिन लोगों को रात को डर लगता है, इस टाइम पे तुला राशि को ये चीज़ फेस करनी पड़ रही होगी, चाहे छोटे बच्चे हैं रात को डर जाते हैं अचानक से, स्वप्न अच्छे नहीं आ रहे हैं उनको, तो उनके लिए मैं छोटा सा एक उपाय बोलूँगी कि आपको अपने सिरहाने पे लाल रंग के कपड़े में थोड़ी सी हरी सौंफ जो होती है वो रखनी है और सुबह आपको उसको फ्लश कर देना है, मतलब डिस्कार्ड कर देना, डिस्पोज कर देना है किसी भी गंदगी की जगह पर, जैसे नाली हो गई या डस्टबिन हो गया या फ्लश हो गया, आप उसको कीजिए, आपके बच्चे को भी आराम आएगा और आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी।
चलिए अब बात करेंगे वृश्चिक राशि की। तो पूजा जी, वृश्चिक राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, वृश्चिक राशि की यदि हम बात करते हैं तो वृश्चिक राशि की इस समय ढैया चल रही है शनि की। तो वृश्चिक राशि में जिस तरह से शनि की ढैया चल रही है और शनि चंद्र ग्रहण है, तो कहीं ना कहीं वृश्चिक राशि वालों को चौथे भाव से संबंधित चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। अपनी माता की सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। घर में कोई भी बड़ा बूढ़ा इंसान है उनकी सेहत का विशेष ध्यान रखें। अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो बहुत ध्यान से ड्राइविंग करें। अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या व्हीकल में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप जो भी कॉन्ट्रैक्ट हैं, पेपर्स हैं, वो अच्छे से देख के करें। अगर आप लोन अप्लाई कर रहे हैं तो अपने डॉक्यूमेंटेशंस पूरी रखें। जो लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या फिर मीडिया फील्ड से जुड़े हैं या कम्युनिकेशन फील्ड से जुड़े हैं या स्टॉक मार्केट से जुड़े हैं, उनको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जब आप कम्युनिकेशन करते हैं तो कम्युनिकेशन में आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। साथ ही जो लोग हॉबीज़ को, अपना पैशन को फॉलो करते हैं, उनके लिए ये समय काफ़ी अनुकूल मुझे नज़र आ रहा है। और थर्ड हाउस की यदि हम बात करें तो तीसरा घर हमारे फ्रेंड सर्कल का भी है, सोशल सर्कल का भी है।
हम्म
तो यहाँ पे फ्रेंड सर्कल और सोशल सर्कल या अड़ोसियों पड़ोसी से थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शंस मुझे होती हुई नज़र आ रही है शनि चंद्र ग्रहण योग की वजह से। तो आ, किसी भी तरह का आर्ग्यूमेंट है वो आप अवॉइड कीजिए, बिना बात के किसी से बहस ना कीजिए, कुछ समय के लिए शांति बना के रखिए, ड्राइव बहुत ध्यान से कीजिए और जो भी है अपने घर में जो है किसी भी तरह का माहौल ना ख़राब करें।
हम्म
अपने मन को भी शांत रखिए, क्योंकि चौथा घर हमारा मन का भाव भी होता है, चंद्रमा का घर होता है और यहाँ पे चंद्रमा जो है जिस तरह से विराजमान है और शनि के साथ विराजमान है, तो कहीं ना कहीं मेंटल टेंशन और स्ट्रेस देते हुए नजर आ रहे हैं। तो स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है वृश्चिक राशि वालों को। उपाय की यदि हम बात करें तो आप नियमित रूप से बजरंग बाण का उपाय कीजिए और मंगलवार और शनिवार को जाके हनुमान जी के आगे यदि आप दिया जलाएंगे तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा और बहुत ही शुभ रहेगा।
तो ये उपाय हैं और क्या प्रभाव राशियों पर पड़ रहे हैं ये आप सुन रहे हैं। चलिए अब बात होगी धनु राशि की। तो करिश्मा जी, धनु राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है?
देखिए, धनु राशि के लिए जो है एकादश भाव में ये जो दोष है, विष दोष ये बन रहा है। और अगर हम बात करें धनु राशि के लिए आने वाला समय कैसा रहेगा, तो यहाँ पे डेफिनेटली क्योंकि मंगल जो है उसकी अष्ट अष्टम दृष्टि जो है वो धनु राशि पे पड़ रही है और कहीं ना कहीं इस समय पे क्रोधित जो है बहुत ज़्यादा आप लोग रहेंगे।
किसी भी बात को बिना सोचे समझे आप जवाब दे देंगे, जिसकी वजह से हो सकता है आपके जो अपने हैं वो आपसे थोड़ा सा मुंह मोड़ लें। हालांकि धन से संबंधित परेशानियां इस समय पे हल होंगी, रुका हुआ धन वापस आएगा, मगर एक अनसेटिस्फैक्शन जैसे बनी रहती है वो इस समय पे बनी रहेगी, क्योंकि चंद्र शनि साथ में है और कहीं ना कहीं मंगल की अष्टम दृष्टि आपके ऊपर पड़ रही है, तो गुस्से में मूड स्विंग्स होना, कुछ भी एक जैसे एंजाइटी डिप्रेशन टाइप का हो जाता है या गुस्से में आके कुछ भी बोल देना, वो चीज़ इस समय पे हो सकती है।
हम्म
इसके लिए एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें। इस समय पे आप तांबे का या फिर चांदी का जो धनुष है वो आप किसी भी मंदिर में दान करें, ताकि आपके जीवन में किसी भी तरह की अगर बाधा आ रही है तो वो समाप्त हो जाए।
बिल्कुल, तो देखिए बहुत ज़रूरी है सावधानियों को ध्यान में रखिए, क्योंकि अगर शनि पर चंद्र ग्रहण लग रहा है तो इससे आप पर बहुत प्रभाव पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अगली राशि की, और अगली राशि है मकर राशि। पारुल जी, मकर राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
मकर राशि पे इस टाइम पे ऑलरेडी साढ़े साती चल ही रही है, तो मैं बोलना चाहूँगी कि थोड़े से सतर्क हो जाए जीवन साथी के मामले में। यहाँ पे प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जिनके भी इस टाइम पे कोर्ट कचहरी में डिवोर्स केसेस चल रहे हैं, हो सकता है आपकी जल्दबाजी की वजह से वो ख़त्म हो जाए एक रिश्ता, तो आपको वहाँ पे ज़रूर संभाल के चलना पड़ेगा। वाणी दोष इस टाइम पे लगा हुआ है, वाणी को थोड़ा संभाल के यूज़ कीजिए। कम्युनिकेशन जहाँ पे आपका आता है वहाँ पे रिश्ते ख़राब होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि एक हमारा यही एक इस टाइम पे कहते हैं ना शस्त्र है हमारा कि हम यही इसी से किसी को अपना बना लेते हैं, इसी से ही हम किसी को दुश्मन बना लेते हैं। तो आपके जो जैसे ग्रह चल रहे हैं ना इस टाइम पे, आप दुश्मन ज़्यादा इस टाइम पे अट्रैक्ट करेंगे अपनी लाइफ में। तो जहाँ पर भी आपको लगता है मुझे चुप रहना चाहिए, वहाँ पे आप चुप रह लीजिए, थोड़ी बहस में ना पड़िए, आर्ग्यूमेंट्स ना कीजिए, क्योंकि आपके रिश्ते ख़राब होते हुए मुझे दिख रहे हैं। ऐसा नहीं खाली पति पत्नी के ही होंगे, दोस्ती में हो सकते हैं, घर परिवार में हो सकते हैं, अपनों का छूटता हुआ मुझे विलास दिख रहा है ज़्यादातर आपका, तो आपको इस पे ध्यान रखना पड़ेगा। अपने करियर पे थोड़ा सा ज़्यादा और अपने हार्ड वर्क को लेके आइए। लेजीनेस बहुत आपके आने वाले समय में दिख सकती है कि आज नहीं कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, वो लेजीनेस को आपको छोड़ना है।
हम्म
काम आपको ज़रूर करना है, हार्ड वर्क करेंगे तभी तो कर्मदाता आपको काम देंगे। तो कर्मदाता का काम ही यही है कि आप कर्म कीजिए, वो आपको देना स्टार्ट करेंगे। तो आप कर्म अभी नहीं कर रहे हैं, आप सोचते हैं रहने दीजिए रहने दीजिए, वो रहने नहीं देना है आपको, आपको काम करना है, तभी आपको चीज़ें हासिल होंगी। आपके लिए एक छोटा सा उपाय है कि ताकि आप लेजीनेस से अपनी बाहर आइए और अपने कार्य आगे बढ़ाइए, तो उसके लिए आपको छोटा सा कार्य ज़रूर करना है। आपको रोज़ सावन में शिव जी के मंदिर में ज़रूर जाना है। बेलपत्र पे आपको जो भी आपकी इच्छा है, पीला वाला जो चंदन होता है उससे आपको एक शब्द में यानी वन वर्ड में आपको लिखनी है। कोई इच्छा नहीं है तो राम राम लिख के वहाँ पर आपको पीछे आपको हनी लगाना है, बैक साइड पे शहद लगाना है और आपको शिवलिंग पे जाके वो रख देना है, आपको चढ़ा देना और अपनी इच्छा बोलनी है। जो भी आपकी इच्छा है ज़रूर बाबा पूरी करेंगे, शनिदेव इस टाइम पे ज़रूर पूरी करेंगे। क्योंकि जब चंद्र ग्रहण आता है ना, ये इच्छाएं पूर्ण करने का भी आता है, सिद्धियां भी आपको देके जाता है।
हम्म
क्योंकि ये इतना ज़्यादा जो योग बने होते हैं ना, इस टाइम पे आपकी इच्छाएं ज़रूर पूरी होती हैं और आप जो उपाय करते हैं ना, कोई भी उपाय खाली नहीं जाता।
बिल्कुल
देर से आपको असर करेगा पर ज़रूर करता है। लेकिन आप ये उपाय कीजिए, आपकी आने वाली परेशानियां बिल्कुल दूर होंगी और आपके कार्य भी बनेंगे।
बिल्कुल, तो ये तो बात हो गई आ, मकर राशि की, आगे बढ़ेंगे और अब बात होगी कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लिए पूजा जी बताइए कि क्या कैसा प्रभाव पड़ेगा कुंभ राशि वालों के लिए, उपाय।
देखिए, कुंभ राशि की यदि हम बात कर रहे हैं तो कुंभ राशि में ही इस समय शनिदेव महाराज जो है हमारे विराजमान हैं और चंद्रमा भी इस समय कुंभ राशि में है और कुंभ राशि की साढ़े साती भी चल रही है और दूसरा ढैया चल रहा है। और दूसरा ढैया कहा जाता है कि काफ़ी कष्टकारी होता है, मेंटल स्ट्रेस और टेंशन बहुत ज़्यादा रहती है और कहीं ना कहीं काम बहुत ज़्यादा अटकते हैं। तो कुंभ राशि वालों को अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है इस समय। ओवरऑल सिर्फ अपनी सेहत का ही नहीं, अपने पार्टनर की भी सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि कहीं ना कहीं स्ट्रेस की वजह से आर्ग्यूमेंट्स, कॉन्ट्रडिक्शंस यहाँ पे होती हुई नज़र आ रही हैं। आपको अपने करियर पे भी बहुत ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि जब आपका माइंड डिस्टर्ब होगा, हेल्थ इश्यूज आएंगे, तो कहीं ना कहीं करियर पे भी इसका नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है। अपने ऑफिस में किसी भी तरह से सीनियर से किसी भी तरह से ना उलझें, ऑफिस में कोलीग से बनाकर रखें इस समय में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वर्क प्लेस कॉन्फ्लिक्ट्स मुझे यहाँ पे नज़र आ रही हैं। और साथ ही अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस आपके मुझे दिख रहे हैं, खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं जो आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किए होंगे। इसलिए जो भी अगर आपके पास सेविंग्स हैं उनको बहुत ज़्यादा संभाल के रखें, अननेसेसरी एक्सपेंसेस ना करें, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस आपके आने वाले समय में होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। और साथ ही अपने घर का माहौल जो है बहुत शांतिमय बना के रखें। और जहाँ तक उपाय की बात है तो उपाय में मैं आपको यही बोलूँगी कि शनि मंत्र का जाप आप नियमित रूप से करते रहें, शनि चालीसा करते रहें और छायादान ज़रूर करें शनिवार के दिन। आपको क्या करना है, आपको एक पात्र में सरसों का तेल लेना है, उसमें अपनी परछाई देखनी है और फिर वो पात्र सरसों का तेल आपको कहीं मंदिर में जाकर रख कर आना है। तो जितनी भी नेगेटिविटी है, जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं आपकी लाइफ में, वो धीरे धीरे दूर हो जाएंगे और आप पे शनिदेव की कृपा बननी शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल, तो अब बारी है उस राशि की जो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि उनकी भी राशि के बारे में जल्दी से बता दें। तो करिश्मा जी, इस इंतजार को खत्म करते हैं और मीन राशि वालों के लिए बताइए कि कितना ज्यादा प्रभाव पड़ने वाला है।
देखिए, मीन राशि पे पहले चरण की साढ़े साती है और मीन राशि में पहले से ही राहु भी विराजमान है। और आप लोगों की अगर बात करें तो इस समय पे एक चिड़चिड़ापन सा वैसे ही आप लोगों के अंदर बना हुआ होगा, कोई काम नहीं बन रहे होंगे, हो सकता है बनते बनते भी बिगड़ रहे हों। तो ये जो इस ग्रहण का इम्पैक्ट पड़ेगा कहीं ना कहीं लाइफ में आपको ऑब्स्टेकल्स इस समय पे ज़रूर देगा।
हम्म
हालांकि आने वाले समय में आपके काम ज़रूर बनेंगे, मगर इस समय पे चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। हो सकता है कहीं आप यात्रा करना चाह रहे हो या अब्रॉड आप ट्रैवल करना चाह रहे हो, वो इस समय पे रुक जाए या किसी कारणवश आपको खुद को ही रोकना पड़ जाए कार्य। तो इस समय पे कार्य ज़रूर रुक सकते हैं, मगर घबराने की आवश्यकता नहीं है, आने वाले समय में बन जाएंगे। इस समय पे depression, anxiety, stress, mental level जो है स्ट्रेस आपका बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, जिस वजह से आपके काम आप खुद ही छोड़ सकते हैं। एक जो कंफ्यूजन होती है क्रिएट मन में, वो बनी रहेगी, जिस वजह से आप खुद ही सोचेंगे अब मैं काम नहीं करना चाहता, अब मैं छोड़ रहा हूँ, अभी मैं कंफ्यूज हूँ। तो ये चीज़ें कंफ्यूजन एक क्रिएट होगी। इस समय पे आपको जो बुरे सपने हैं वो आ सकते हैं। इस समय पे एक्सीडेंट से आप बच के रहिएगा, स्पेशली पैरों में अगर कोई दिक्कत है या पहले से ही पैरों में अगर चोट लगी हुई है तो उस चीज़ का ज़्यादा ध्यान दे के चलिएगा।
हम्म
तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इस दौरान आप ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा उपाय की अगर हम बात करें तो इस दौरान जो है आप माँ गौरा को हल्दी से स्नान ज़रूर कराएं और कोशिश करें वो जल जो है वो जल की छींटे अपने ऊपर भी मार लें, बेहतर रहेगा। इसके अलावा शिवलिंग पर आप तिल मिला करके जो है जल में अभिषेक करें, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ रहेगा।
बिल्कुल, और अगर इसे आसानी से समझा जाए करिश्मा जी, तो वो पांच राशियां कहा जा रहा है कि पांच राशियों पर जो है ये ग्रहण बहुत अच्छा प्रभाव डालने वाला है, वो राशियां कौन सी होंगी?
जी देखिए, जो ये पांच राशियां अगर हम कहें तो सबसे पहले तो पांच राशियां जिन पे ढैया और शनि की साढ़े साती लग रही है, इनको कष्ट हो सकता है। बाकी की जो पांच राशियां रहेंगी इसके अलावा जैसे मेष है, मेष वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, वृश्चिक वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, मिथुन वालों के लिए थोड़ा सा परेशानी रह सकती है, कर्क वालों के लिए ऑलरेडी ढैया चल रही है तो सावधान रहने की जरूरत है, सिंह राशि वालों के लिए बेहतर रहेगा। फिर अगर हम कन्या की बात करें तो कन्या राशि वालों को थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, तुला राशि के लिए बहुत अच्छा रहेगा, वृश्चिक वालों के लिए ढैया चल रही है तो ढैया में आप सावधानी जरूर बरतें, धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा जो है आ, मकर राशि है, मकर राशि वालों के लिए शनि की साढ़े साती चल रही है, आ, कुंभ वालों के लिए शनि की साढ़े साती चल रही है, मीन वालों के लिए शनि की साढ़े साती चल रही है। तो इन आखिरी की तीन राशि वालों को खास तौर से ध्यान रखने की आवश्यकता है।
हम्म पूजा जी, कुछ ऐसे भी ग्रहण होते हैं जिनके लिए कहा जाता है कि खाना कुछ भी ना खाएं, कुछ भी ना पिएं, या फिर अगर कोई भी खाना बच जाता है रात में तो तुलसी का पत्ता उस पर रख दे, तो क्या इस ग्रहण में भी ऐसी सावधानियों पर ध्यान रखना होगा?
देखिए, ये एक महज खगोलीय घटना है। आ, ये अगर हम ग्रहण की बात करें तो वो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण में हम ज़्यादा मानते हैं, क्योंकि सन और मून हमारी दो ल्यूमिनरीज मानी जाती हैं।
हम्म
चंद्रमा और सूर्य हमारे जो है लाइफ के, हम जैसे कहते हैं ना कि हमारे मेन सोर्सेज हैं, इसीलिए मेनली चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के टाइम पे हम ये खाने की बात करते हैं कि खाना आपको नहीं खाना चाहिए, या प्रेग्नेंट लेडीज़ को ध्यान रखना चाहिए, या फिर खाने में आप तुलसी का पत्ता डालना चाहिए। हाँ, ये शनि चंद्र ग्रहण जो हम है, इसमें हम जो है साधना के लिए बहुत अच्छा समय है। आप चाहें तो देखिए सावन का महीना चल रहा है, आप व्रत भी रख सकते हैं, लेकिन इस तुलसी के पत्ते का और इस तरीके का कोई कनेक्शन इस वाले ग्रहण से हम नहीं लेंगे, क्योंकि एक महज खगोलीय घटना की तरह हम लेंगे और कोई भी मेजर नेगेटिव इफेक्ट इसमें हम नहीं मानेंगे। अन्यथा अगर आपकी साढ़े साती चल रही है या कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम आपकी आ, कोई ऐसी दशा चल रही है, शनि की नेगेटिव दशा चल रही है जिसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है, अदरवाइज़ आप बिल्कुल निश्चिंत होकर ये खगोलीय घटना को एंजॉय कीजिए। आप चाहें तो नेकेड आई से भी देख सकते हैं, आप चाहें तो एस्ट्रोनॉमिकल इंस्ट्रूमेंट से भी देख सकते हैं।
और इस खगोलीय घटना को आप एंजॉय कीजिए।
बिल्कुल, और एक सवाल पारुल जी आपसे भी, आ, क्योंकि ये जो शनि पर लग रहा चंद्र ग्रहण है, इसे देखने के लिए हर कोई यही सोचता है कि हम टाइम से देखें, और कितने देर का ये रहने वाला है ग्रहण, क्या पूरी रात ऐसे रहने वाला है, मतलब क्या समय?
नहीं, वैसे तो ये ग्रहण जो है एक घंटा पहले ही स्टार्ट हो जाएगा लगना, पर हम उस टाइम पे देख नहीं पाएंगे, इतना विजिबिलिटी में नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब विजिबिलिटी में आएगा वो आएगा एक पच्चीस से और दो पच्चीस के बीच में आप देख पाएंगे।
हम्म।
लेकिन जो मेजर इसका जो पीक आवर्स रहने वाला है, जो टाइम रहने वाला है, जो पंद्रह मिनट के अंदर पूरा चंद्रमा छिपा लेगा हम शनिदेव को, तब आप इसको लेकिन इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू ही देख पाएंगे। जो शनि की यानी जो सैटर्न की रिंग लाइट्स जो रिंग्स होंगी, आप उसको इंस्ट्रूमेंट्स के दौरान ही देख पाएंगे, उसी के ज़रिए आप देख पाएंगे। लेकिन आपको देखना चाहिए, मैं बोलूँगी बच्चों को भी ज़रूर दिखाना चाहिए, नॉलेज होगी एटलीस्ट उनको पता चलेगा ये घटना कैसे होती है। जो एंडिंग समय हो रहेगा हमारा वो रहेगा एक चालीस से लेके दो बजे के बीच में, आप तब भी उसको देख पाएंगे और बहुत ही क्लियर विजन से आप लोग उसको देख पाएंगे।
हम्म। तो ये था शनि पर जो चंद्र ग्रहण लग रहा है, इस पर राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और साथ ही वो अहम उपाय जो आपको अपनाने हैं, किसकी किस्मत खुलेगी और किसके लिए बेहतर होगा इस बार का ये ग्रहण, ये भी आपने जान लिया है। आप सभी का बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारी खास पेशकश में। फिलहाल इतना ही, आप देखते रहिए न्यूज़ एटीन।